So hello friends and welcome to the new video. So friends, आज की वीडियो में हम लोग एक्सपायरी, वीकली एक्सपायरी 1 December थर्सडे के लिए nifty and bank nifty का डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। तो कल ट्रेडिंग सेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। बहुत सारे फैक्टर्स हैं, कम से कम मान के चलिए आप चार फैक्टर्स हैं। पहला फैक्टर क्या है? पहला फैक्टर है कि मार्केट ने, और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि मार्केट ने ऑल टाइम हाई को ब्रेक किया। बैंक निफ्टी ने तो नहीं किया, बट निफ्टी ने लास्ट में तीन बजे के बाद जो मूवमेंट दिखाई है वो बहुत तगड़ी मूवमेंट है। लगभग 120-25 पॉइंट की मूवमेंट देखने को मिली केवल 20-25 मिनट में। दूसरा, इंडिया के जीडीपी का डेटा रिलीज होने वाला है जो थोड़ा सा more of a negative type का है, तो मार्केट में भी इसको डाउन साइड ले सकता है, देखते हैं। तीसरा, फेड की भी मीटिंग है। और इसके अलावा चौथा सबसे स्पेशल जो है वो है कल एक्सपायरी और नेक्स्ट मंथ का, मतलब इस साल के लास्ट मंथ का पहला ट्रेडिंग सेशन है। तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं, कल आपको कहाँ पे कॉल एंड पुट की पोजीशन बनानी चाहिए, सभी चीज़ें हम लोग आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर आपने हमारे Free Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया nifty and bank nifty का एनालिसिस करने से पहले, तो डेफिनेटली आप ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे हम लोगों ने आज तीन ट्रेड दिया, दो में प्रॉफिट हुआ बहुत बढ़िया, एक ट्रेड में लॉस हुआ। सो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, हम लोगों ने ट्रेड दिया था बैंक निफ्टी की 1 December की कॉल दी थी बयालीस हज़ार आठ सौ पे, 262 से 268 के बीच में। मान लीजिए आपने 265 पे ट्रेड लिया होगा, 265 से पता है उसने हाई कितना बनाया, उसने हाई बनाया है 287 का, ठीक है। उसके बाद भी वो ट्रेड रुका नहीं, वो कॉल रुकी नहीं। अगर आप देखें तो उसने हाई बनाया 311 का, तो 267 से 311 आपको बहुत बढ़िया टारगेट्स देखने को मिले। उसके बाद अगर मैं आपको ले चलूँ तो उसने हाई और भी बनाया 321 गया। उसके बाद मैंने एक बहुत इंटरेस्टिंग ट्रेड दिया था 132 पे 18,800 का ट्रेड है ना, 132 से 134 के बीच में। और अगर आप देखोगे तो उसने केवल 20 सेकेंड में, ठीक है, 20 सेकेंड में उसने प्रॉफिट पता है कितना कर दिया, उसने 20 सेकेंड में प्रॉफिट किया है एक सौ चौवन का ही बना है, एक सौ चौंतीस से एक सौ चौवन केवल 20 सेकेंड्स में 15% से ऊपर का रिटर्न। तो सभी चीज़ें फ्री में है, डेफिनेटली आप Telegram ज्वाइन कर लीजिएगा। अब देखिए गाइज, अगर हम लोग बात करेंगे इंडेक्स की तो सबसे इंपॉर्टेंट था ये वाला रेंज, डबल टॉप का फॉर्मेशन हो रहा था, कल भी इसको ब्रेक नहीं कर पाया, बट आठ बट अगर आप आज देखेंगे तो प्रॉमिसिंग तरीके से ब्रेकआउट देखने को मिलता है, ठीक है। मतलब मान के चलिए कि जो मार्केट का जो ब्रेकआउट का लेवल है वो कहीं ना कहीं आ चुका है। अगर मैं आपको 5 मिनट में लेके चलूँ, है ना, तो पूरे दिन निफ्टी तो खिचड़ी बना रहा था। अगर आप हाई लो मार्क कर लोगे, लेट मी अब मार्क यू द लेवल्स, ये हाई मार्क कर लो और ये आप मार्क कर लो यहाँ से लो, ठीक है। ये परफेक्ट पैटर्न था। यहाँ पे क्या हुआ, इसने ब्रेकआउट किया, नीचे आया, यहाँ पे जैसे इसने दोबारा ब्रेकआउट किया 18,700 पे बहुत बढ़िया तरीके से कॉल राइटर्स बैठे हुए थे, सभी निकले हैं, बड़ी शॉर्ट कवरिंग देखने को मिली है और इसी फ्लो में इसने हाई बना दिया 18,815 के करीब, है ना। अगर मैं आपको ऑप्शन चेन में लेके चलूँ तो निफ्टी में देखेंगे तो ये देखिए 18,800, 18,700 पे बहुत बढ़िया कॉल राइटर्स बैठे हुए थे, बट सभी निकल गए और बढ़िया तरीके से क्रॉस दिखाया है। 18,800 के पास अभी भी बढ़िया कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं। तो देखिए दोस्तों, जब तक निफ्टी 19,000 के लेवल को बढ़िया तरीके से अपसाइड में क्रॉस नहीं करता है तब तक हम लोग बहुत बढ़िया तरीके से ये नहीं मान सकते हैं कि पूरा ब्रेकआउट हो चुका है, बट 19,000 के लेवल को अगर सस्टेन करता है तो फिर ओवरऑल ट्रेंड हम लोग निफ्टी का अपसाइड का मान के चल सकते हैं। अब देखिएगा इस कल के लिए मार्केट पूरा तैयार है, मतलब अल्टीमेट तैयार है। जिस साइड भी मूवमेंट करेगा, इधर अपसाइड डाउन साइड, आपको बहुत बढ़िया रैली देखने को मिलेगी। सो देखिए गाइज, अगर आपका निफ्टी ये वाली रेंज को ब्रेक करता है एंड द रेंज इज 18,800, थोड़ा सा बफर रखना चाहूँगा, 18,805, 810 पे आप एंट्री बना सकते हो। 810 will be the safest placed, 810 पे आप ट्रेड लेने वाले हैं। और दो टारगेट्स आपके कॉल साइड में निकल के आते हैं, 18,860 पहला टारगेट और 18,900 का एग्जैक्ट साइकोलॉजिकल लेवल का आपका सेकेंड टारगेट होने वाला है। स्टॉप लॉस आपका होगा 18,780 का, ठीक है, बस केवल 30 पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस होने वाला है। दोनों साइड ट्रेड बन सकते हैं, जैसा कि मैंने बताया, अगर मार्केट अपसाइड के लेवल को सस्टेन नहीं करेगा तो डाउन साइड में भी बहुत बढ़िया रैली अपने को देखने को मिल सकती है। सो अगर आपका निफ्टी इस कैंडल के लो को क्रॉस करता है, 18,770 के लेवल को क्रॉस करता है, तो हम लोग पुट की पोजीशन बनाने वाले हैं और दो टारगेट्स आपके निकल के आने वाले हैं। और पहला टारगेट आपका रहेगा 18,710 के पास और सेकंड टारगेट रहेगा 18,670 के पास। जब भी पहला टारगेट होगा हमेशा मैक्सिमम क्वांटिटी आपने बुक करनी है। अगर आप लाइव मार्केट में आना चाहते हैं, मेरे साथ सीखना चाहते हैं, you can join me in live session. मैं डेली अभी लाइव आता हूँ, तो आप डेली मुझे लाइव में ज्वाइन कर सकते हैं और डेफिनेटली आपको ज्वाइन करना चाहिए। हम लोगों ने आज 3 ट्रेड किए, 2 में प्रॉफिट, 1 में लॉस। ओवरऑल अगर मैं आपको बताऊं, पिछले 5 दिन में हम लोगों ने पाँचों दिन प्रॉफिट किए, है ना। अब देखिए यहाँ पे मूवमेंट अगर मैं आपको बताऊं तो देखिए मार्केट फेज बना रहा था। अगर आप देखेंगे तो मार्केट अपसाइड से एक रेजिस्टेंस और डाउन साइड से एक लोअर हाइज लोअर हाइज का फॉर्मेशन दिखा रहा था। इसको बोलते हैं असेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न, मतलब एक ब्रेकआउट लेवल। अगर ब्रेकआउट करेगा तो बढ़िया हुआ। अब यहाँ पे क्या हुआ, उम्मीद तो नहीं थी कि इतना मूवमेंट करेगा, ब्रेकआउट किया, यहाँ पे रुको दिखाता हूँ, ब्रेकआउट किया, फिर नीचे आया, फिर जैसे ही दोबारा यहाँ पे ब्रेक किया ना, ये जितने यहाँ पे बैठे थे, ये जितने कॉल राइटर्स बैठे थे, सभी ने निकलना चालू किया और उसी में एक बढ़िया अपसाइड की रैली देखने को मिली है। सो फ्रेंड्स, bank nifty का एनालिसिस करने से पहले अगर आप हमारे गोल्ड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, जहाँ पे मैं और भी एक्स्ट्रा ट्रेड्स BTST के swing trading, Nifty options, bank Nifty options देता रहता हूँ। सो आपको कुछ भी नहीं करना है, you just have to open the demat account. Description में लिंक है, Zerodha, Alice, Angel, Upstox account open करेंगे और यहाँ पे मैं बहुत सारे ट्रेड देता हूँ। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी मैंने एक ट्रेड दिया था और वो ट्रेड था हम लोगों का वही निफ्टी वाला ट्रेड था, 132 से 135 के बीच में था और उसने हाई बनाया एक सौ चौवन के करीब, है ना। उसके बाद मैंने कहा पीसी क्लोज करो, आज का दिन हो गया, ठीक है। उसके बाद मैंने एक BTST का ट्रेड दिया है। सो बहुत सारे ट्रेड हैं इसके लिए। इसके अलावा मैं आपको ऊपर लेके चलूँ, है ना, तो यहाँ पे देखिए मैं ट्रेडिंग प्लान आपको देता हूँ, वन पेज ट्रेडिंग प्लान। इससे आपको ये क्लियर हो जाएगा मार्केट किधर जाने वाला है, अपसाइड डाउन साइड, उससे आपको ट्रेडिंग करने में आसान होती है, है ना। ओके, सो इसके लिए बहुत लोग आपसे चार्ज करते हैं, आप फ्री में ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जरूर अकाउंट ओपन वहाँ से करा लीजिएगा, फ्री में हो जाएगा। अभी बात करेंगे बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी तो पिक्चर परफेक्ट मूव किया, मतलब बढ़िया तरीके से ट्रेडर्स को प्रॉफिट आज बना होगा। अगर मैं यहाँ पे रेजिस्टेंस को ड्रॉ करूँ, see this one resistance, one second, कल का हाई बना हुआ था यहाँ पे, आज मार्केट वहीं गया, शूटिंग स्टार बनी, वहीं से गिरा धड़ाम ऊपर से। अगर मैं आपको एक चीज़ और दिखाऊं, बहुत बढ़िया चीज़, हम लोग की जो gap up and gap down वाली स्ट्रैटेजी है वो परफेक्ट बनी। यहाँ पे आपका ट्रेड बनता था और अगर आप देखोगे तो वहाँ से लगभग हमको 200 पॉइंट की रैली देखने को मिली, 210 पॉइंट की। मैंने यहाँ पे एक कॉल की पोजीशन दी थी, है ना, मैंने एक यहाँ पे कॉल की पोजीशन दी थी और अगर मैं आपको दिखाऊंगा जाके ना, तो हम लोगों ने ट्रेड लिया था, मैं आपको दिखाता हूँ, हम लोगों ने ट्रेड लिया था 262 पे, ठीक है, 262 पे लिया था 42,800 की कॉल। अगर मैं आपको लॉग इन करके दिखाता हूँ एक बार, 42,800 की कॉल, पता है उसने हाई कितना बनाया? उसने हाई बनाया है 500 का, ठीक है, लगभग डबल हो गया। 260, 262 से उसने 500 का हाई बनाया है। समझिए आप कितनी बड़ी रैली है। तो सभी चीज़ें फ्री हैं, डेफिनेटली आप वहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों, अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो एक चीज़ आपको समझना पड़ेगा, and that one simple thing is support और रेजिस्टेंस को मार्क करके चलो। देखो इसको मैंने मार्क कर दिया, मार्केट ने सिंपल तरीके से ट्रेडिंग की है, यहाँ पे गया रेजिस्टेंस पे सेल पुट बाइंग करो प्रॉफिट हुआ, यहाँ पे कॉल बाइंग करो, यहाँ से फिर प्रॉफिट हुआ, ठीक है। ये बहुत बढ़िया और सिंपल स्ट्रैटेजी होती है। अगर आप क्लोजिंग देखेंगे तो बैंक निफ्टी ने क्लोजिंग भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे दिखाई है। कल सुबह ही सुबह आप प्रॉफिट कैप्चर कर सकते हो, है ना। डेफिनेटली Telegram को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो दोस्तों अगर हम लोग बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन में आएंगे तो आप देखेंगे, सो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो 43,300 पे ठीक ठाक कॉल राइटर्स बैठे हुए, बट सबसे ज़्यादा एग्रेसिवली है 43,500 पे। तो जैसे ही अगर आपका बैंक निफ्टी ये लेवल को क्रॉस करेगा ना अपसाइड में, ये जितने कॉल राइटर्स बैठे निकलना चालू करेंगे डर के मारे, और उसी में बड़ी शॉर्ट कवरिंग, और यहाँ पे बहुत बड़ी शॉर्ट कवरिंग देखने को मिल सकती है। सो देखिए गाइज, अगर आपका बैंक निफ्टी आज के हाई 43,335 के लेवल को क्रॉस करता है, आप तुरंत कॉल की पोजीशन बनाने वाले हैं। उसके बाद हम लोग के दो टारगेट्स निकल के आते हैं, 43,450 और 43,600। जब भी पहला टारगेट हो, रिमेनिंग क्वांटिटी का stop loss cost to cost ले एंड then बड़े टारगेट के लिए आप जा सकते हो। 43,220, 220 will be the safest stop loss. और वहीं पे अगर मार्केट देखो हमेशा की तरह हो सकता है, ठीक, यहाँ से रेजिस्टेंस का हॉट लेता है, गिर सकता है, यहाँ से गिर सकता है। सो अगर कल यहाँ पे इस रेंज को डाउन साइड में क्रॉस करता है तो भी आप पुट की पोजीशन बना के बहुत बढ़िया प्रॉफिट कैप्चर कर सकते हैं, बिकॉज मार्केट का फेज ऐसा है कि दोनों साइड बढ़िया प्रॉफिट कैप्चर किए जा सकते हैं। सो अगर आपका बैंक निफ्टी 43,210 के लेवल को क्रॉस करता है तो डेफिनेटली आप पुट की पोजीशन बनाने वाले हैं। और दो टारगेट्स हम लोग को निकल के आने वाले, पहला टारगेट होगा 43,020 के पास और सेकंड टारगेट होगा 42,910 के पास। 10 मैंने क्यों बोला, 900 क्यों नहीं बोला? बिकॉज कभी कभी क्या होता है एग्जैक्ट लेवल को टच नहीं करता है, वहीं से उल्टा रिवर्स हो जाता है। सेम चीज़ 43,020 क्यों बोली, 43,000 क्यों नहीं बोला? बिकॉज एग्जैक्ट साइकोलॉजिकल लेवल पर ट्रेड करोगे कभी कभी थोड़ा सा ऊपर से ही चला जाएगा। सो मैं जो प्रॉफिट बना उसको ना छोड़ू, ये मेरा एम होना चाहिए। सो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। हम लोग का एम रहेगा एटलीस्ट 2000 लाइक, तो सभी लोग वीडियो को लाइक करने वाले हैं। और आपका आज प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ, हम लोग का प्रॉफिट हुआ, एक ट्रेड लॉस में गया, दो ट्रेड प्रॉफिट हुआ, बहुत बढ़िया रैली देखने को मिली।
आपका प्रॉफिट हुआ है तो कमेंट करके बताइए, लॉस हुआ है तो भी कमेंट करके बताइए। इससे दूसरे लोग भी सीखते हैं, बिकॉज सब लोगों को लगता है हाँ यार सबका प्रॉफिट लॉस होता रहता है, ठीक है, losses are part of game, you have to consider. Okay, इसके अलावा मैं लाइव आता हूँ, so you can definitely join me. Live करेंगे और भी सीखने को मिलता है। और अकाउंट ओपन कराइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आपको हम लोग लाइफ टाइम एक्सेस फ्री में देने वाले हैं। इसके लिए आपसे लोग मंथली दो हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार, एक एक लाख रुपए का मंथली सब्सक्रिप्शन और मेंबरशिप फी के मोड में चार्ज करते हैं। Okay, so thank you so much guys, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Till then God bless you all, bye bye.